दोस्तों, नवरात्रि के मौसम में फलाहार के लिए सोचना पड़ता है कि हम क्या खाएं। तो आज मैं बनाऊंगी Sabudane ki khichadi. इसके लिए हमने मूंगफली को रोस्ट कर लिया है और इसके कवर को पूरी तरीके से निकाल लेंगे, कुछ इस तरीके से। ये ठंडा होकर ही निकलेगा। अब इसे साफ़ किए हुए मूंगफली के दानों को हम फाइनली ग्राइंड करेंगे। तो यहाँ हमने तीन चम्मच मूंगफली के दाने लिए हैं। एक टेबलस्पून देसी घी लेंगे और इसे मेल्ट होने देंगे। दो लोगों के लिए हमने हाफ कप साबूदाना लिया है। इसे धुल करके, छान करके और चार से पाँच घंटा रखे हैं। ये देखिए दाना एकदम फूल गया है अच्छे से। यस, अब इसमें देसी घी में जीरा डालेंगे और इसे चिटकने देंगे। हरी मिर्च स्वादानुसार कम और ज़्यादा आप कर सकते हैं। जीरा लाल हो गया है। अब इसमें हम मिर्च डाल दिए और साबूदाना को हम इस तरीके से डालेंगे। इसे पलटे से चलाएंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, न हाई न लो। इसे लगातार चलाएंगे ताकि इसमें गांठ न बने। नमक स्वादानुसार, व्रत का नमक हमने यूज किया, सेंधा नमक। और ये पाउडर किए हुए मूंगफली के पाउडर को हम इसमें डालेंगे। अब इसमें कुछ साबुत मूंगफली के दानों को भी डालेंगे और इसे लगातार चलाएंगे। बस इसे एक मिनट और पकाएंगे और अब ये साबूदाने का खिचड़ी रेडी हो जाएगा। चलाते रहने से इसमें गांठ नहीं पड़ेगी और एकदम खिला खिला हमारा साबूदाने का खिचड़ी तैयार होगा। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। और अब ये रेडी हो गया है। मूंगफली के दाने और पाउडर को डालने पर तकरीबन एक मिनट तक इसे हम मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे और अब इसे बाउल में निकाल लेंगे और सर्व करने के लिए तैयार करेंगे। धनिया डालने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है। तो इसमें हमने बारीक कटी हुई धनिया की पत्तियों को डालेंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। दोस्तों, इस रेसिपी को बनाइए और लाइक ज़रूर करिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करना न भूलिए।